हेई फैमिली वेलकम टुआ चानल मैं हूं वेशाली आप सब लोग को स्वागत करते हूं वेशाली मुद्र के फाशन डोस पे सो आप सभी लोग की रिक्वेस्ट को थ्यान में रखते वे शुरू करती हूं मिंत्रा का वीडियो येस मिंत्रा बल चल रही है एंड ओफ रीजन सेल देख रहे हैं ना तो देखिए जब सेल का ही नाम है कि एंड ओफ रीजन तो रीजन तो नहीं होना चाहिए शॉप करने के लिए ना शुरू करते हैं वीडियो बहुत सारे गॉजस ओप्षिंस चुन चुन का लाई हूं मिंत्रा से आप लोग के लिए आप लोग को बसंद आएंगे हमेशा की तरह तो इस बार मैंने शॉपिंग किये बिकॉस देखो जहम ऑलनाई शॉपिंग करते हैं सेल जल रही है जो डिस को डिसें सेल से आप जो भी खरीते हैं जितने भी मैक्सिमूम डिसकांट पर जितने भी को लगाने के बाद जस्त एक स्टेब आपको एक्स्रा लेना है लटीशॉप के थूजा के शॉप करना है आपको एक्षा कैश बैक मिलेगा जिससे आप खरीद रहे हैं वही आपको extra cash पर गूम के आपके वालेट में आ सकता है कितनी अमेजिंग चीज है यार और लेडी शॉप के साथ 2000 से भी ज्यादा वेबसाइट असोसियेटे है लाइक अगर मिंत्रा से शॉप नहीं करना चाहरे तो आज यूसे फिलिपकार से मम अर्ट से बहुत सारी जगह है जहां पर आप शॉप कर सकते हैं स्टोर्स है सो मुझे नहीं लगता कि ये स्टैप आपको मिस करना चाहिए क्योंकि ये आपके लिए बात बेनिफिशल होने वाला है चली शॉड़ करते हैं आज का वीडियो फर्स आउट फिट जाब के साथ श्रग वाला कुर्ती इसमें रेड कलर का आपको इनर साइड मिलेगा आप साइड में पूरा चायोन में लूग देख सकते हैं अंदर जो इनर है वो इस सरीकी से मिलता है प्योर रेड कलर में ऊपर थोड़ा काथा स्टिच की तरह न पॉल की एक जस्ट लाइन बनाई हुई है अपर हैंड स्टिच की हुई है रेयोन मटेरियल है बोडी हगिंग लाइड अप फिटिंग देख लीजे इसकी बहुत गॉट गॉट जाई थी मुझे और इसमेरा साइज मीडियम है ब्रैंड का नाम है मिनाक्षी रेयोन मटेरियल होने के कारएड इसका फिटिंग गॉट जिस आया है और यह आप इंडिविज्वी भी पहन सकते हैं इसके ऊपर जो आपको श्रुग मिल रहा है यह कॉटन में थोड़ा सा मिक्स्ट फाला कॉटन है 100% कॉटन मुझे फील नहीं हो रहा है इसलिए मैं आपको बता दू इस सरी के से श्रुग मिलेगा ओफ वाइड शेड में जिस पर इंब्रोईडरी हो रखी है फ्लावर बने के साथ यहां पर भी इंब्रोईडरी की डीटेल है आगे कट आउट मिल रहा है और साइड में भी इस सरी के से पैनल बना हुआ है तो पूरा पहनने क्याद मैंने सको स्कूर्ट के साथ ट्राय किया था अच्छा लग रहा था अगर आप ट्राय करना चाहें तो आप कर सकते ह है फिटिंग वगर मुझे बहुत गॉर्जिस है नेक्स्ट चलिये नेक्स्ट आउट्फिट की तरफ नेक्स्ट कलर देखके अपने खुश हो जाना है यह है फ्रम्द ब्राइंड जिया और इसमें मेरा साइस एक्स एल है देखिए इसाइस चार्ट के अकॉर्डिंग जाता है कभी मीडियम भी आजाता है कभी XL तो इस वाले ब्रैंड में इस वाले पर्टिकुलर सूट में मेरा साइस एक्स एल है अगर आपकी हाइट मेरी तरह है तो प्लीज गो फॉर इट और मेरी हाइट है 5'2 इस सरीके से तील ब्लू कलर येस बहुत अमेजिंग कलर है आ प्रिंट होता है वो वाला है और इसका जो फैबरिक है देखिए कितना ग्लॉसी और शाइनी है बट ये सिंथेटिक सिल्क बोते है जिसको वो वाला माटेरियल है यहाँ पर भी आपको यही वाली बॉर्डर मिल जाएगी प्रिंट तो मुझे लगता है कि ये जिस टाइप क गॉर्डर में लगता है लुक वाइस तो कमाल है और प्राइज भी इसके काफी आई थिंग मैंने ये 800 के अराउंड ख़िदा था अभी आ डूंट नो सेल प्राइज जो भी इग्जक प्राइज होगा मैं साइड में शेयर कर रही हूं पिक्चर भी और सारे स्क्रीन शॉट यहां पर सेमी एलास्टिक आपको बैंड मेलेगा तेक इस टाइप के सूच में क्या होता है कि बॉटम वेर में बड़े अनकमफर्टेबल होते हैं अगा पहन लेते हैं तो अब बैठ नहीं पाते हैं बैठ तो आसन की साइड थाई एरिया पर या तो फट जाता है या बिका अब इसमें दो तीन शोस्टॉपर हो गए है चलिए आपको दिखाते हो नेक्स्ट जो अनारकली ड्रेस और अनारकली कुर्ती आप इसको कह सकते हैं यह है फॉम दे ब्राइन सेसेफिरास की तरफ से इस तरफे का नेवी ब्लू कलर का ड्रेस है स्ट्राइप्स में आगे जो बटन है यह कपडे के बटन है और सारे ही ओपनेबल है जो भी फीडिंग मदर्स है आराम से इसको ले सकती है इवन जिनका तमी रिया थोड़ा बार है या फिर जो प्रेगनेंसी में है आराम से इस टाइप के आउटफिट के लिए जाए जो कि आपके बस्ट के बाद घेरे में आजाता है जो कि अच्छा लगता है पहनने के बाद स्टाइलिश भी लगता है कई फोटो शूट्स रहते हैं आपके तो आराम से कैरी कर सकते हैं कमफर्टेबल रहता है 100% कॉटन माटीरियल में है स्रीफोर स्लीव बहुत बेसिक और क्लासिक जस्ट गो फॉर इट ओफ ही मिल रही है कई बार होता है ना के नीचे की तरफ जो फ्लेयर होता है उसमें हमें कुछ अंदर कैरी करना पड़ता है शौट्स या फिर लेगिंग्स यहां पर अपको 100% कॉटन माटीरियल की लाइनिंग मिल रही है सो डूंट वरी अगर आप इसको एज़ ड्रेस पहनना बूट्स के साथ ही हील्स के साथ अराम से पहन सकते है लिए ब्रैंड ट और अच्छे क्वालिटी स्टफ में इन्वेस करने का परस ही इस सरी कि होता है कि हमारे सारी प्रॉब्लम सौल जाती है इसके questions मुझे लग रहा है वीडियो के जाने के बाद भी आते रहेंगे क्योंकि एक भी दिन ऐसा नहीं गया विज दिन से मैंने इसकी वीडियो पिक्चर आलते कि इसका question नहीं आया हो सो लेट्स शेयर यहां पर यह है फ्रॉम दे ब्रैंड सांग्रिया की दरफ से शोस्टोपर और इसमें मेरा साइस एकसल यहां पर मैं आपको बोलना चाहूंगी कि अगर आपकी हैल्थ मेरी तरह है तो लार्ज या फिर मीडियम के लिए भी आ सकते हैं इस कुर्ती का जो फिट है ना यो पार्ट पर जो यह आप स्क्वेर डिजाइन देख रहे हैं इसके बाद से ही ग्यादर शुरू हो जाते हैं तो इसकी लुक ए-लाइन से हो जाती है यहां के बाद लाद आपके आम होल के बाद ही ए-लाइन में है तो काफी खुली-खुली इसी ब्रीजी काइंड ऑफ ड्रेस है सो इसले मैंने बोला कि मीडियम और लाज ट्राइकर लीजेगा इडू यह एक्सल कैसे आ गया मैं इसको एक्षेंज कराऊंगी यह ओनलाइन छॉपिं करने का फाइदा यह है कि घर बैठे ही आपको एक्षेंज करने को भी मिल जाता है इस तरह के से कम्प्लीट अजरक प्रिंट है इस पे और अजरक प्रिंट के न दो तिम पैटरन्स है लाइक जो इसका योग पाट है उस पर डिफरेंट अजरक प्रिंट है यहां पर स्लीव पर डिफरेंट है और इसका जो यह वाला पाट है जो इसका पूरा बोडी का औरेंज कलर उता ना एक दम वह बहुत यूनीक वाला शेड एक प्लीट एथिनिक वाइप देने वाला यहां पर इसके टैसल अंदर चले एक मिनिट एक मिनिट इसको पूरे भार निकार थे कुई यही तो यूस्पी अगार लुक एद टैसल जब एक डिजाइनर ना दिल और तो दोनों लगाता है किसी ड्रेस के पीछे तो ऐसे पीसे निकल कर रहते हैं याद देखो टैसल के अंदर टैसल लगाने के बात महाँ पर एक बटन डिये में हैं लाइक क्यूट लिटल डीटेल्स बट एक आउटफिट को डिजाइनर बनाने के लिए कितने पहरी लग रही पॉकेट्स हैं तो सैनिटाइजर और फोन रखने के लिए परफेक्ट है है ना सो नेक्स्ट आउटफिट शेयर करने से पहले साइट पर देख रहे हैं आप मेरी इंस्टेग्राम के एक चोटी सी छलक आप मुझे जॉइन कर सकते हैं वहाँ पर में बहुत सारी वीडियो क् पिक्चर्स, स्टोरीज, बहुत सारी चीज़े शेयर करती हूँ अगर वन-to-one थोड़ा सा टाच चाते हैं परसनल तो महाँ पर मुझे फॉलो कर सकते हैं लिंक्स देस्क्रिप्शन बॉक्स में है और मेरे इंस्टा है मित्रवेशाली मेरे नाम का उल्टा सो फड़ा-फड फ्रम दे ब्रांड गेरुआ, गेरुआ से मैंने बहुत टाइम बात कोई एक पीस खरीडा है इसमें मेरे साइज लाज है ब्रांड दिखा देती हूँ यह ब्रांड टांग है लाज है मेरे साइज एंड लेट्स अप्रिशेट दा कलर अगें यह देखिये लेमन येलो पहनने के बाद इस सरीके से नेकलाइन मिलेगे अपको वी कट आउट के साथ और थोड़ा सा ना करोशिया का वाइट डीटेल है पूरी कुर्ती में इकत का पैटन है वाइट एंड येलो इकत का पैटन है यह इकत वीवड नहीं है जस्ट प्रिंट है ठीक है बट देखने म इसकी अपील बहुत कॉजिस फ्रेश एक दम वाई भी डिफरेंट है घेरा बहुत अमेजिंग है और इसके साथ और इसके साथ लाइट कलर है अगर आपको फील हो तो आपके इसके साथ एक इनराइड कर सकते है अगर आपने न्यूड कलर का अंडर का पैना है तो उसकी भी अगर नहीं रहेगी इसके साथ इसको आपको पैंट मिलेगा यह है सेमी इलास्टिक में पीछे की तरफ एलास्टिक है और यहां पर आपको मिल जाती है दोनों साइड में पॉकेट्स बट यहां पर एक चीज बोलूगी कुर्ती इनोने दी है अनार कली पूरी नीचे था ए यहां डिजाइनर ने दिली लगा दिया लग रहे है दिमाग तो लगा ही नहीं तो चोड़ देते इस पॉइंट को बट मुझे यहां यहां पर आपको पोकेट्स मेल जा रही है और इस वाले पर आपको थोड़ा सा डिफरेंट पाटन मिलता है पूरा पलाजो पैंट लाइ अराम से उठीए आराम से बैठीए जमीन पर बैठ जाएए मस्त कोई दिकत ने आने वाली यहां पर बॉटम भी ब्रॉट मिल रहा है यह वाइट क्रोशिय वाले बॉल्स की डीटेल मुझा लगता है इसके लिए इतनी डीटेल काफी है अब चलते है अपने शों स्टॉपर की दरफ देखिए कर कोई भी पीस थोड़ा सभी पसंदा है मेक शूर लाइक करके जाएगा एंड हमारी वीडियो और हमारा चैनल खोना जाए इसके लिए आपको जो सब्सक्राइब बठन अभी तक रेड हुआ पड़ा है उसे ग्रे कर दो और जो ग्रे लाइक था बटन है उसे ब्रू कर दो बस इतनी सी चीज है देखिए बहुत सारे चैनल है मुझे पता है बहुत सारे रिव्यू देखते हो कहीं खोना जाए या फिर नई वीडियो डालों तो उसकी साथ आपको लेडिशॉप से शॉपिंग करनी कैसे है चलिए देख लेते हैं सो डिस्क्रिप्शन में दिये वे जैसी लिंक से आप डाउनलोड करेंगे एमेल आइडियो पासवर से आपको जॉइन कर लेना है इंडिया कंट्री को चूज कर लेना है उसके बाद आपको चू बैक कर लिये और यहां से प्लेस ओर कर दिया सिंपल इसके बाद आपको और इन मिंत्रा में आपकी अर्निंग देखने को मिलेगी एड़ इसको आप विड्रॉ कर सकते हैं पेपाल यूपिय में देखा आवी इतना सिंपल चीज है पस एक स्टेप एक्स्ट्रा लेना है एक् इसको ब्लाक अउटफिट और आगे से इसका जो स्वीठ राइन होता है यार पता नहीं मैंने तो आज तक इसका नेकलाइन का नाम स्वीठ हाट ही सुना है जब भी टेलर पर जाते थे तो अच्छली में यह पूरा टेलर मेड पीस है आगे आपको नेकलाइन स्वीठ हार न सारी इची चीज़े क्रायान में आप पंप्लीट लुक देख लीजेगा पता नहीं कुर्ती उठाके मैं यहां पर इसली दिखा पाऊंगी कि नहीं यहां बर आम होल के बाद ही पूरा न अंब्रेला वाला फ्लेर है तब भी इतनी खूबसूरत फिटिंग आ रही है यहां पर और यह जो आप फ्लावर देख रहे हो ना इस पर पूरा सीक्वेंस का वीवड है तो कोई प्रिंट शिंट नहीं है उसके दोके में मत आ जाना यह पूरा ही सीक्वेंस है यह पीछे की तरफ से दिखा देते हो यह सी पूरा वीव हो रख है प्रिंट शिंट नहीं है एंड इसकी बैक यह बहुत सही वाली बैक है जैसे मैं आपको खाना टेलर मेट पट इस पर दोरी नहीं है अगर आपको लगता है कि आपके शोल्डर पर यह इशू कर रहा है वैसे तो आप टायावन में दिख सेकते हैं मुझे कोई दिक्कत नहीं हो रही थी फिटिंग बहुत अच्छी है अगर अगर अप चाहते हैं तो पीछे एक डोरी लगवा के अपने टेलर से और एक बढ़िया सी ना फैंसी सी लटकल नगा ले ना प्रॉप पटोला इस अरीके से बहुत अच्छा वाला डीपनेक है पीछे और आगे ये ना बिलकुल एस मेट्रिक में इसका जो कुर्ती है वो है शौट नार कली है एस मेट्रिक में आगे लाइक हाई और लो पैटन आगे की तरफ से आपको थोड़ा सा हाई मिलेगा और बैक साइड में थोड़ा सा लो है आप ट्रायोन में अच्छे से देख पाएंगे देखें कितना प्यारा पीस है ऐसे ही जस स्टार की तरह ब्लिंग कर रहा है स्क्रीन पर बहुत अच्छा फैब्रिक है और इसकी पैंट पैंट पर इस सरी किसे पैंट नहीं है सौरी सल्वार है मोडा रैपिडो का यहां पर न यह भी मुझे बड़ी सही चीज लगी साइड में इसका नाड़ा दिया हुआ जैसे कि आगे जब नाड़ा बाल लेंदे हो पैट के बास मोटा मोटा सो हो जाता है साइड पर नाड़ा है विच इस ब्लस पोइंट और इसका मिल रहा है आपको धोती पैंट जो की ट्रेंडी लगता है मुझे लगता है शौर्ट अनार के लिए इसके साथ नापको धोती ही क्यारी करनी चाहिए गजब लगती है इस सिरीकेस मिले के लेकिन इसकी पैंट पर जो आपको गोल्ड डॉटेट देख रहे है ये प्रिंट है इसकी जो कुर्ती है उस पर सीक्वेंस का है काम जो की स्टिच वाला है पट यहां पर आपको प्रिंट मिल जाता है इसका फैबरिक भी बहुत सॉफ्ट है थोड़ा सा रेउन फील हो रहा है मुझे लिवा फैबरिक की तरह इसका भी प्राइज़ और सारी चीज़े मैंने स्क्रीन पर दे दी है सो कैसा लगा आज का वीडियो शोस्टॉपर कैसा लगा आपको कौन सा अलपी सबसे जादा पसंद आया कमेंट करके जरूर बताएगा शेर कर दो यार यह वीडियो ताकि हमारा चैनल और जल्दी स्पीड से ग्रो कर सके अब मिलते हैं अपनी नेक्स वीडियो में ऐसे ही प्यार और सपोर्ट दिखाते रहिए मुझे बहुत अच्छा लग रहा है थैंक यू सो मच सभी लोगों को दिल से जो अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं अपनी लाइफ में से थोड़ा सा टाइम निकालते हैं हमारे लिए सपोर्ट करते हैं प्यारे-प्यारे कमेंट करते हैं और हमें और भी जादा मोटिवेट कर देते हैं थैंक यू सो मच फॉर वाचिग मैं वीडियो फॉर यह सपोर्ट फॉर यह लग